अगर मैं तुम्हारे पास आकर तुम्हारे कानों में हलके से कहूँ, हरा और बहुत ही बड़ा तो most probably तुम्हारे दिमांग में हल, डाइनसार, टैफी स्रेक की इमेज बनेगी विकोज ग्रीन कलर इन क्यारेक्टर्स की बेसिकली पहचान है और क्या तुम्हें पता है, हलक ओरिजिनली ग्रीन के जगा ग्रे था बट कुछ मिस्प्रिंट्स के वज़े से उसे ग्रे से ग्रीन करना पड़ा दर असल हुआ ये था कि लेट 1950s और 60s के टाइम पे फेंटास्टिक पॉर की कॉमिक्स बन अव धी मुश्ट पॉपिलर कॉमिक्स हुआ करती थी जिसमें सबका फैन फेडरेट क्यरेक्टर हुआ करता था दथिंग सो दथिंग की पॉपिलारेटी और सक्सेस को देखते हुए स्टैनली ने एक और साइन्टिफिक एक्सपेरिमेंट गॉंड रॉंग टाइप करेक्टर यानि कि हल को बनाने का डिसीजन लिया जिसकी लोने ने जोईश माइथलोजी के गोलम डॉक्टर जैकल और मिस्टर हाइड नाम की एक नौवल और फ्रैंकस्टाइन जैसे मॉंस्टर से इंस्पिरेशन लेकर हल के करेक्टर को डिजाइन किया और इजनली उन्हें ग्रे कलर इसलिए चुना था विकास वो हल को काइंड ओफ डरावना और हॉरर टाइप वाइप देना चाहते थे हैं जसो ये भी नहीं चाहते हैं कि इसके कलरों किसी जात पास से जोड़ा जाएं विकास यू नो हल्क मॉंस्टर है बट चीज़ें एकसर वैसी होती नहीं जैसे हमने प्लैन की हो विकास इतना सब कुछ करने के बाद जब कॉमिक्स एक्ट्वली में प्रिंट होकर आई तब हल्क ग्रे के जगा 50 shades of grey बन गया क्वाइट लिटरली क्योंकि उस समय की प्रिंटरी टेकनलोजी उतनी एडवांस नहीं थी कि grey कलरों consistency के साथ एक जैसे प्रिंट कर पाए क्योंकि पहले के time के comics stamp के जैसे प्रेस करके प्रिंट की जाती थी क्योंकि computers तो थे नहीं और प्रेशर डिफरेंस और गलत कलर proportions को mix करने के वज़े से किसी पैनल में हल्क बिलकुल light metallic grey बन जाता था सब्सक्राइब कर देना और वी तुम ऐसी वीडियो के लिए बस इतना ही